वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास में मैंने उन सब मछलियों को एक जगह कर दिया है जो आपको परेशान करती हैं। एग्जाम में आ जाते हैं निम्नलिखित में कौन सी मछली नहीं है या निम्नलिखित में से कौन सी मछली है, इस प्रकार के प्रश्न बहुत सारे आते हैं। प्रश्न वही रहता है लेकिन ऑब्जेक्टिव कुछ अलग करके आप लोगों से पूछ लेते हैं। इसलिए यह परेशानी आज की क्लास के बाद आपकी परमानेंटली डिलीट हो जाएगी, आपको ये मछलियां परेशान नहीं करेंगी। तो देखिए कौन सी मछली है और कौन सी मछली नहीं है। तो देखिए जो मछलियां नहीं है ना उनको मैंने एक जगह कर लिया कि नाम के आगे तो बेटा फिश लगा रखी है, मछली लगा रखी है, लेकिन मैं वो मछली है नहीं। इसलिए कौन सी ऐसी मछलियां हैं जो आपको परेशान करते हैं, जो मछली होने का नाटक करती हैं। देखिए पहली मछली है जेली फिश, ठीक है, फिश लगा रखा है, जेली फिश है, लेकिन मछली नहीं है। क्या है, क्या नाम है इसका? ओरेलिया। जेली फिश या ओरेलिया है। और जेली फिश या ओरेलिया जो है ना वो सिलेंट्रेटा संघ का प्राणी है। किसका प्राणी है भैया? सिलेंट्रेटा संघ का प्राणी है। किस संघ का प्राणी है? सिलेंट्रेटा संघ का प्राणी है। और जो प्राणी सिलेंट्रेटा संघ का है वह मछली नहीं हो सकता, ठीक है। यह ध्यान में रखना कि जेलीफिश मछली नहीं है। नाम क्या है? ओरेलिया। किस संघ का प्राणी है? सिलेंट्रेटा संघ का प्राणी है, इसलिए मछली नहीं है। दूसरी बात सिल्वर फिश। सिल्वर फिश नाम बड़ा सिल्वर फिश, ठीक है ना, चांदी की मछली, ठीक है ना। तो लेकिन सिल्वर फिश जो है उसका वास्तविक नाम, साइंटिफिकली नेम तो है बच्चा लेपिस्मा, लेपिस्मा सिल्वर फिश, मछली नहीं है भैया। तो, तो फिर क्या है ये जो है ना आर्थ्रोपोडा संघ का प्राणी है। किस संघ का प्राणी भैया? आर्थ्रोपोडा। जिस संघ का प्राणी है, मछली की बुआ जी है या मछली की सिस्टर है। कौन? सिल्वर फिश, ठीक है ना। मछली की क्या, हम्म, बिच्छू की, बिच्छू की या तो बुआ जी है या फिर सिस्टर है। तो सिल्वर फिश भी मछली नहीं है, ये ध्यान में रखना। सिल्वर फिश का क्या नाम है? लेपिस्मा। पूछ ले अलग से कि सिल्वर फिश कौन सी है, तो लेपिस्मा, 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 ठीक है। क्रेफिश, क्रेफिश भी मछली नहीं है, ये भी आर्थ्रोपोडा संघ का प्राणी है। क्रेफिश मछली नहीं है, नाम लगा रखा है मछली का, लेकिन मछली नहीं है भैया, ठीक है। और देखिए कटल फिश, कटल फिश भी मछली नहीं है, डेविल फिश भी मछली नहीं है, रेजर फिश भी मछली नहीं है। Cuttlefish, devil fish, razor fish मछलियां नहीं है, ये तीनों मछलियां नहीं है। कटल फिश किसको कहते हैं भैया? सीपिया को कटल फिश कहते हैं, ये भी पूछ लेते हैं। Cuttlefish sepia, cuttlefish sepia. Devil fish octopus, devil fish octopus, devil fish octopus मछली नहीं है। कटल फिश मछली नहीं है, रेजर फिश मछली नहीं है। तो क्या है भैया ये जिस संघ का प्राणी है, शंख, शंख जो मंदिरों में रखा जाता है उस शंख, में जो जीव रहता है उसके क्या है, ये भाई बहन है, ठीक है, इसलिए मछली वर्ग के प्राणी नहीं है बच्चा। कटल फिश, सीपिया, डेविल फिश, ऑक्टोपस और रेजर फिश, सोलेन। सोलेन को रेजर फिश कहते हैं, ऑक्टोपस को डेविल फिश भी कहते हैं और सीपिया को कटल फिश भी कहते हैं। इनको कहते ही हैं, लेकिन मछली नहीं है, ये मछलियां नहीं हैं बच्चा, ठीक है। और पूछ ले भैया स्टार फिश, अरे स्टार फिश है, स्टार फिश तो मछली है नहीं है, स्टार फिश मछली नहीं है। <coughs> Sorry, spiny brittle star, spiny brittle star ये भी मछली नहीं है, स्पाइनी ब्रिटिल स्टार भी मछली नहीं है। ये क्या है भाई, इकाइनोडर्मेटा संघ के प्राणी हैं और जो इकाइनोडर्मेटा संघ के प्राणी होते हैं वो भी वास्तविक मछलियां नहीं होते हैं, ये बात ध्यान में रखें। और फिर है ब्लू व्हेल। ब्लू व्हेल जो है इसको सब कहते हैं सबसे बड़ी मछली कौन सी है, तो तुरंत बता देते हैं भैया ब्लू व्हेल है, लेकिन ब्लू व्हेल मछली नहीं है, ये स्तनधारी वर्ग का प्राणी है। कौन से वर्ग का प्राणी है? स्तनधारी वर्ग का प्राणी है। और आप लोगों से पूछ ले हैग फिश, तो हैग फिश भी वास्तविक मछलियां नहीं है। ये मिक्साइन हैग फिश को क्या कहते हैं, मिक्साइन भी कहते हैं। ये साइक्लोस्टोमेटा वर्ग का प्राणी है। अब आप सोच रहे हो सर तो फिर मछलियां कौन से वर्ग में आती हैं, तो ध्यान में रखना मछलियां वही हैं, मछलियां वही हैं जो पीसीज वर्ग में आती हैं, मछलियां वही हैं जो पीसीज वर्ग में आती हैं, पीसीज पीसीज वर्ग में जो आती हैं, जो जंतु पीसीज वर्ग में आते हैं वो मछलियां हैं। और जो अन्य वर्गों में आते हैं, पीसीज वर्ग के अलावा जितने भी वर्ग में अपने नाम के आगे जो मछली लगा रखा है, फिश लगा रखा है, वो वास्तविक मछलियां नहीं होती हैं। तो आज की क्लास अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस क्लास को शेयर ज़रूर कर दें ताकि सबको पता लग सके कि ये मछलियां नहीं है, उनकी भी बोदरेशन दूर हो सके, रे भैया ये फिश नहीं है, ये मछली नहीं है। और अगर आपको ये याद हो गया तो आप ये समझ लेना कि हर एग्ज़ाम में मछलियों से संबंधित आपका ऑब्जेक्टिव एकदम सही है। ठीक है, तो यूँ हमारा चैनल देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें, आपको सफलता मिलती रहे। Thank you, धन्यवाद।